नमस्का दोस्तों आज हम अपने वीडियो के माधियम से बताने जा रहे हैं अगर आप भी बिस्तर पर बैट कर खाते हैं खाना तो जेल सकते हैं ये नुकसान आज कल की भागदोड भरी जिंदगी में हमारी कुछ आदिते ऐसी होती हैं जिनको हम रोज करते हैं लेकिन इस बात का ख्याल नहीं रहता कि यादते हमारी सरीर के लिए ठीक नहीं होती कई घरों में लोगों की आदते होती हैं कि वे डाइनिंग टेबल पर खाना ना खाकर बिस्तर पर ही पेपर बिचा कर खाना खाते हैं बिस्तर पर खाना खाने की यादत लोगों को कई तरह से नुकसान पहुंचाती है जानि क्या है ये नुकसान नींद में कमी अगर आप बिस्तर पर बैट कर खाना खाते हैं तो इस बात का ध्यान रखे कि आपको नींद की समश्या हो सकती है इसे सरीर पर नकारात्मक प्रभाव भी पड़ता है विस्तर पर खाना खाते हैं रहने से रात में गहरी नींद नहीं आती साथ ही मन भी पूरी तरह से बैचेन रहता है कई बार नींद ना पूरी होने से कई बड़ी बिमारियों का खत्रा रहता है इसलिए विस्तर पर कभी भ खाना नहीं खाना चाहिए गंदगी से पनक्ते रोगानू अगर आप विस्तर पर खाना खाते हैं तो जिस चादर पर बैटकर आप खाते हैं उसलिए इस बात का हम सभी को ध्यानर debit की पास दिनके अंतराल में हमों विस्तर की जादर बदल लेनी चाहिए साति विस्तर पर खाना बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए ऐसा करने से हम कई तरह की गंबीर बिमारियों से बच सकते हैं व्यग्यानिक कारण विस्तर पर खाना कई व्यग्यानिक कारणों की वज़े से भी नहीं खाना चाहिए माना जाते है कि जादर तर विस्तर रूई के ही बने हुए होते हैं रूई को उर्जा प्रवाग का रोधक बताये गया है विस्तर सरीर में लीवर की उर्जा को निकलने नहीं देती है जिससे हमार अपाच अंतर न्तर खराब होने लगता है प्यारे दोस्तों हमारे याप पर वेदो पुरानों में भी ये कहा गया है कि बिस्तर पर बैट कर खाना खाने से हर प्रेकार से नकारात्म कुर्जा का घर में वास होता है और हमें अनेक प्रेकार की परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है अगर हम बिस्तर पर बैट कर खाना खाते हैं तो हमें अनेक प्रेकार के बुरे सपने भी आते हैं जिनकी वज़य से हमारा मन बेचेन हो जाता है तो अगर आप अपने आपको स्वस्त बनाई रखना चाहते हैं तो विस्तर पर कभी भी खाना ना खाएं या तो आप डाइनिंग टेबल पर खाएं या फिर हमारे पूर्वजयो द्वारा हमेशा से अपनाई गई इस विधी को अपनाएं आप धर्ती पर आसन भी छाकर उस प प्रकार की कोई परेशानी भी नहीं होगी तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तों जय हिंद